नेक्स्ट फाइलम है प्लैटी हेलमेंटिस प्लैटी हेलमेंटिस में अबन फ्लैट वाम्स के बारे में पढ़ने वाले हैं प्लैटी का मेनिंग क्या होता है यहाँ पे फ्लैट होता है और हेलमेंटिस का मेनिंग क्या होता है वाम्स होता है तो प्लैटी हेलमेंटिस में फ्लै प्लैटफॉर्म्स बोला चाहता है और इनके हैबिटेट की बात करें तो यह एक प्लैटी हलमेंथिस पहला फाइलम है जिसमें जो और गनीजम होते हैं वो एज एंडो पेरसाइट रहते हैं और यहां पर जो प्लैनेरिया होता है जिसमें हाई रीचनरेशन कैपसिटी देखन है तो प्लैटी हलमेंथिस में अपनको सबसे पहले एंडो पेरसाइट देखने को मिलते हैं जो भूस्ट की बॉड़ी में रहते हैं और यहां पर एक एक एक्सेप्शन है जो प्लैनेरिया होता है वो फ्री लिविंग होता है और यहां पर सिमेटरल की बात करें तो सबसे प स्ब्रेश में। इसमा गोलां एक टेवmee कघ चरहन मुझा पर सुछते निद्डन आर्ला के लिएक चैनल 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 माहंने संद Twenty दॉप करें। प्लेटी हेलमेंथिस में अपनको head का formation देखने को मिलता है इनका जो body region होता है वहांपे सबसे पहले क्या present होता है head present होता है जहांपे hooks और suckers present होते हैं उसके बाद में neck present होती है और neck के बाद में क्या होता है strobula region होता है और इनमें germ layer के बाद करें प्लेटी हेलमेंथिस पहला फाइलम है जहां से अपनको triploblastik germ layer देखने को मिलती है मतलब इनकी body में ectoderm और endoderm के साथ mesoderm भी देखने को मिलती है और यहांपे level of organization की बात करें तो प्लेटी हेलमेंथिस में एक ऐसा फाइलम है जिसमें organ level of organization प्लेटी हेलमेंथिस बस एक ऐसा फाइलम है जहां पे organ level of organization प्रजेंट होता है सिलोम की बात करें तो इनमें सिलोम एपसेंट होता है बॉडी प्लान की अगर बात करें तो इनका जो बॉडी प्लान होता है वो blind sack type होता है blind sack type का body plan होता है उसका मतलब क्या होता है इनकी बॉडी में mouth तो present होता है बट यहां पे जो एनस होता है वो क्या होता है absent होता है अभी आगे diagram में देखेंगे इनकी बॉडी में mouth देखेंगे बट इनकी बॉडी में जो एनस होता है वो क्या होता है absent होता है और ऐसे टाइप के body plant को अपन क्या बोलते हैं, blind, sag बोलते हैं, जहां पर जो mouth होता है, वो ऐसे mouth पर काम करता है, और ऐसे NS भी काम करता है, इनमें respiration और circulation की बात करें, तो जो respiration और circulation होता है, वो general body surface के through होता है, इनमें कोई specific respiratory और circulatory organs नहीं होते, nervous system की बात करें, यहां पर तो nervous system बहुत important है, platy helmetus में जो nervous system होता है, वो ladder-like होता है, तो यह धान रखना है, platy helmetus में जो nervous system होता है, वो ladder-like होता है, और उसमें nerve cord present होती है, और बहुत important है, यहां पर excretion के लिए flame cells present होती है, जिनको solenocytes भी बोला जाता है, यह प्रोटो नेफरीडिया भी बोला जाता है, बहुत important है, यहां से cushion frame होता है, तो आपको याद रखना है, जो platy helmetus होते हैं, और में excretion किस के तुरू होगा, plane cells के तुरू होगा, इसको ऐसे याद कर लेंना, जो platy helmetus होते हैं, वो क्या होते हैं, parasitic form होते हैं, तो उनमें जो excretion का प्रोटो नेफरडिया भी बोलते हैं, और इनमें जो segmentation होता है वो कैसा होता है pseudo segmentation होता है इनकी body में जो true segmentation होता है वो absent होता है pseudo segmentation होता है और यहाँ पे जो pseudo segments present होते हैं उनको क्या बोला जाता है प्रोग्लोटेट बोला जाता है यहाँ पे जो pseudo segments होते हैं उनको क्या बोला जाता है प्रोग्लोटेट बोला जाता ह और इनके reproductive system की बात करें तो यह क्या होते हैं? Hermaphrodite होते हैं, मतलब bisexual होते हैं, मतलब same जो individual होगा वो एग भी produce करेगा और sperm भी produce करेगा. Fertilization की अगर बात करें तो इनमें क्या होता है? Internal Fertilization होता है, जो Fertilization होगा, वो body के अंदर ही होगा, और development की बात करें इनमें, तो इनमें जो development होता है, वो कैसा होता है? Indirect होता है, मतलब larval stage present होती है, अपने अब तक जितने पे phylum पढ़े पीछे वाले उन सब में अपने क्या देखा? जो development होता है, वो indirect होता है, कोई ना कोई larva, वहाँ पे present होता है. जो platy helmetis होते हैं, वो अपने देखा क्या होते हैं, endoparasite होते हैं, वो किसी की body में ऐसे parasitic form वे रहते हैं, तो parasitic adaptation होती है, कुछ तो वो अपन देखते हैं, सबसे पहले क्या होते हैं, इनकी body में hooks और suckers होते हैं, यहाँ पर यह जो hooks होती हैं, उनका function क्या है? जो hooks होती हैं, वो क्या करती है, attachment में help करती है, जो хोस्ट होता है, उसकी body से attachment में help करती है, और जो suckers होती हैं, वो क्या करती है? Next, उनकी body में क्या present होता है? तेगउमेंट प्रेजंट होता है इंपोर्टैंट है यहाँ पर टेगउमेंट क्या होता है एक श्रेकल की लेर होती है उसके भीधend की रखीड की वाटी होतीज है अगिश्छीbasis कीकि दो नगया क्म कर सकति कुछ फूंड उसका जो भी डाइजस्टेट फूोर्ड होता है उसको ब्टी सरफेश के थर्व क्या कर लेते हैं, एब्सॉब कर लेते हैं, तो इन में जो माउथ होता है, वो अपने देखा माउथ में क्या होते हैं, यहाँ पे होक्स और सकर्स प्रेजन्ट होते हैं, यहाँ पे जो माउथ होता है, इन में वो फीडिंग के परपस से नहीं होता, वो सिर्फ किसके लिए होत investment के purpose से होता है क्योंकि इनमें जो feeding होती है जो भी food होता है इनकी body surface से absorb होता है इनमें next example की डाल करें तो इनमें पहला example है planaria planaria अपन देख junka है जो कि कै है free living का example है और जो planaria होता है उसमें important है इस और नेसी घुति को क्या स لوग लेताक है, और नेक्सुन है फशयोला, पशेड से लीवर फ्लूल भी बोल जाता है प्रड़ पूलज्स, पत्ति जैसे नेनश दुषक घे पूली नेग्सुन हसने है। तो Platie Helmetros' का पहला चैनल पड़ना देखते हैं तेप वॉॉम अपन यहां पर देख रहे हैं इसको पया है कुछ बोला गया है क्योंकि इनकी बड़ी पुर रिगनी द नी तेप भॉर्म बोले जाता है और यह जितने भी पीछे वाले दिख रहे हैं यह सब क्या है श्रॉबिला है और यह श्रॉबिला में क्या होते हैं प्रोग्लोटेट होते हैं और एक टर्म है एपोलाइसिस और यह जो प्रोग्लोटेट होते हैं वो क्या होते हैं जैसे मैचॉर होते जाते हैं वैसे इनकी प्लैट वांसस को किया बोला जाता है, अपनको देखने को मिलता है, जैसे कि एक टम होटा है, जैसके अपने प्रोग्रोट्य PM, ईससे जो चिएसा नकी बॉडडी से टता है उनकी अपना एंट एक एक अग्जामपल लोगी को एक लेश होता है कि these upper fvluk है और इस मैं दूपार है इनकी बॉड़ी माज़ प्रजेंट होता है जो क्या प्रजेंट ळोता है यहाँ लुट कर दो होता है इसो ही से रोलेटेड होता है उसको दो धींअ करें डाइन Beating-umbra입니다 यह क्या होता है, डाइजनेटिक होता है, डाइजनेटिक मतलब इसका जो लाइफ सैकल होता है, वहाँ पे दो होस्ट प्रेजन होते हैं, एक जो प्राइमरी होस्ट होता है, क्या होता है, शेप या गोट होता है, और जो सिकेंडरी होस्ट होता है, गार्डन स्नेल होता है, और आ सकते हैं कि जो लार्वा है उसका sequence आपको ABCD दे के पूछ सकता है तो इसका जो लार्वा होता है उसका sequence याद रखना है तो यहां पे सबसे पहला जो लार्वा होता है वो क्या होता है मेरा CDM होता है उसके बाद में क्या होता है उसके बाद में क्या होता है उसके बाद में क् उरुसिस्ट, उसके बाद में रेटिया, उसके बाद में सरकेरिया और उसके बाद में मेटा सरकेरिया है, तो यह क्या है लार्वा का सिक्वेंस है, यह लार्वा का सिक्वेंस याद रखना है, और यहां पर ही जो मेटा सरकेरिया लार्वा है, यह किसको इंफेक्ट करेगा, यह इसका प्राइमरी होस्ट है शीप या गोट को इन्फेक्ट करेगा और यहां पर यह जो मीरा सीडियम लार्वा है जो अपन यह जो पहला लार्वा है मीरा सीडियम यह किसको इन्फेक्ट करेगा स्नेल को इन्फेक्ट करेगा यहां पे जो स्नेल होता है वो लिम्निया भी हो सकता है तो अपनको याद रखने है जो फेश्वला हिपाटिका होता है उसमें पांच लार्वल स्रीजिस प्रेजन होती है MSR, CM और यहां पे जो मेटा सरकेरिया होता है वो प्राइमरी होस्ट जो कि यहां क्या होती है शीप होती है तो यहां पे जो शीप इंफेक्टर होती है वो किससे होती है मेटा सरकेरिया लार्वा से होती है नेक्स्ट अपन बात करें सेकेंडरी होस्ट पी जो कि यहां पे स्नेल होता है वो किससे इंफेक्ट होता है इस Miracetium larva से infect होता है नेक्स बात करें तीनिया solium की तो तीनिया solium को क्या बूलाचाता है pork tape bomb बूलाacăता है यहां जो pork word हो किससे related होता है pig से related होता है और यहां पे जो pork tape bomb है वो human gut parasite है मतब human का जो small intestine होता है वाहं पे वो ऐसे parasite रहता है तो याद रखना है जो टीनिया सोलियम होता है उसको पोर्ग टेप बॉलते हैं और यहाँ पे जो हुमन का स्मॉल इंटस्टाइन होता है वहाँ पे ऐसे पैरसाइट रहता है और इसकी लार्वा के बात करें तो इसकी तेन लार्वा स्टीजिस होती है एक तो ओन पुस्पेर लार्वा होता है और नेक्स्ट क्या होता है सिस्टी सरकस लार्वा होता है तो यहाँ पे जो सिस्टी सरकस लार्वा होता है यहां पे जो सिस्टी सरकस लार्वा होता है यह भी क्या होता है जो प्राइमरी होस्ट होता है वो मैन होता है और सेकेंडरी होस्ट होता है वो क्या जो प्राइमरी गुनिथ मैन की बात करें तो यहां पे जुसिस्टि-Circus larva होता है वह gü nhân को इंवेक्ट करता है और जो उन्को स्पियर लारवा होता है वह जो इंवेक्ट करता है जो मेन होता है वह जब मीजली पोर्छ मीजली पोर्छ में जो कि इन्फेक्टर्ड होता है लार्बा से तो उससे क्या होता है यह पोग टेपोंब जो होता है वो उसकी बॉड़ी में एंटर हो जाता है और उससे टीनिया से सिया जिसको सिस्टी सर्कॉसिस बोलते हैं डिसीस कोस करता है और इसकी बॉड़ी रीशन के अगर आपन बात कर अपन देख चुके हैं इनमें क्या होता है सिपलाज़welt हो जाता है तो इनमें हैं से अपन डिस्टिंख है देख सकते हैं,askollect विदरोος है और इसका है होता है नाश्मिल्स हलते है कि नाज़ इनमेher ओपन आशेंगे नाश में अन स्पॉलर क्या होता है जो अरश के बाद में क्या होता है जो नेक होता है वहां पे ऊपलीक पनी पोलीच्प सो त्यूमार गाथ Qelsis टीनिया सेजिनेटा को बीफ टेप भॉम भी बोला जाता है अपने अभी क्या देखा था पॉल्ट टेप भॉम देखा था और यह जो टीनिया सेजिनेटा होता है वो क्या होता है वीफ टेप भॉम होता है next होता है Echinococcus जिसको अपन dog tapeworm भी बोलते हैं तो platyhelminthes में अपने क्या क्या देखा, platyhelminthes को क्या बोला जाता है flatworms भी बोला जाता है और इन में अपनको सबसे पहले क्या देखने को मिला, sterilization देखने को मिला और उसके बाद पर अपन यहां पर level of organization की बात करें तो सबसे पहले अपन को यहां पर क्या देखने को मिला organ level of organization देखने को मिला सबसे पहले अपन को यहां पर bilateral symmetry देखने को मिली सबसे पहले यहां पर अपन को क्या देखने को मिला यह क्या होते हैं triploblastik होते हैं, इन में एक जो mesoderm layer होती है, वो देखने को मिलती है, और इनकी excretory cells के अपन बात करें, तो वो कौन से होते हैं? flame cells होते हैं, जो कि क्या है? important है, फिर इन में अपन को क्या देखने को मिलते हैं? muscle layers देखने को मिलती हैं, next अपन बात करें तो यह क्या होते हैं एंड पहला ऐसा फाइलम है जहां आपन को क्या देखने को मिले एंडो पैरसाइट देखने को मिले तो यह कुछ इंपोर्टेंट है यह आप याद रखना थेंक्यू